हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। छियासठवीं बीपीएससी बिहार एसएससी बिहार दरोगा को ध्यान में रखते हुए बिहार सामान्य ज्ञान की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग देखते हैं बिहार सामान्य ज्ञान के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ताकि एग्जाम में आपका कोई क्वेश्चन ना छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं Bihar gk के क्वेश्चन। आज का टॉपिक है कला एवं संस्कृति। इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनेंगे उसे देखा जाता है। तो चलिए पहला क्वेश्चन है, सामा चकवा लोक पर्व बिहार में मुख्य रूप से किस क्षेत्र में मनाया जाता है? तो मिथिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में पीड़िता व्रत किस क्षेत्र में अत्यधिक मनाया जाता है? तो भोजपुरी क्षेत्र में। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिला में बिहुला त्यौहार को विशेष धूमधाम से मनाया जाता है? तो भागलपुर। नेक्स्ट है, बिहार में कोजागरा व्रत मुख्य मुख्यतः मनाया जाता है? तो मिथिलांचल क्षेत्र में। नेक्स्ट है, बिहार में ध्रुपद गान के महत्वपूर्ण केंद्र है? तो उपरोक्त सभी, यानी अमता, दरभंगा, डुमरा, बक्सर, बेतिया, पश्चिम चंपारण और सभी। नेक्स्ट है, बिहार के मिथिला के संगीत परंपरा का प्रमाणिक इतिहास का मुख्य स्रोत है? तो राग तरंगिणी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के ठुमरी का मुख्य केंद्र है? तो गया। नेक्स्ट है, बिहार के पटना सिटी के किस मिठाई को तत्कालिक प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी अपने पाकिस्तान यात्रा में प्रधानमंत्री नवाज शरीफ के लिए भारत के, भारत से सौगात पर ले गए थे? तो खुरचन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना कमल कलम संबंधित है? तो चित्रकला से। नेक्स्ट है, पटना कलम के पर, प्रथम महत्वपूर्ण चित्रकार थे सेवक राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना कलम शैली से संबंधित चित्रकार है हुलास लाल, जयराम दास, शिवदयाल एवं ईश्वरी प्रसाद उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना कलम चित्रकला शैली संबंधित है? तो ये परिवर्ती मुगल काल से। नेक्स्ट है, मुख्य मधुबनी चित्रकला का संबंध किस राज्य से है? तो बिहार। नेक्स्ट है, मधुबनी चित्रकला के संबंध कौन सा कथन सही है? तो यह लोक कला है, इसमें महिलाओं को ही पूर्ण भूमिका रही है। तीसरा, यह चित्र दो प्रकार के होते हैं, भित्ति चित्र और अरिपन, यानी कि सभी सही है। नेक्स्ट है, मधुबनी चित्रकला से महत्वपूर्ण प्रतिनिधि या कलाकार है? तो कौशल्या देवी, सिया देवी, शशिकला देवी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन बिहार में महात्मा बुद्ध के समय गायिकाओं एवं नर्तकियों की उपस्थिति के साक्ष्य मिले हैं? तो राजगीर और वैशाली से। नेक्स्ट है, बिहार का सार्वजनिक महत्वपूर्ण त्यौहार है? तो छठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुश्रावणी पर्व विशेष रूप से मनाया जाता है? तो मिथिलांचल में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौराष्ट्र सभा मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? मिथिलांचल यानी कि मधुबनी में किया जाता है। नेक्स्ट है, वैशाली का मेला जो चैत्र शुक्ल के त्रयोदशी के आयोजित किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैशाली का मेला जो चैत शुक्ल के त्रयोदशी को आयोजित की जाती है, संबंधित है जैन धर्मावली से। नेक्स्ट है, हरिहर क्षेत्र का मेला या सोनपुर का मेला आयोजित किया जाता है तो गंगा गंडक के संगम पर। नेक्स्ट है, पटना कलेक्टरी और पटना कॉलेज के भवन किस शैली से प्रभावित है? तो ये हॉलैंड डच शैली से। नेक्स्ट है, पटना सिटी में स्थित पादरी की हवेली और बांकीपुर चर्च प्रतिनिधित्व करती है गौथिक शैली का। नेक्स्ट है, पटना में स्थित राजभवन मुख्य सचिवालय तथा उच्च न्यायालय की इमारतें किस शैली से प्रभावित है? तो यूरोपीय पुनर्जागरण काल की शैली से। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध शहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का जन्म कहाँ हुआ था? तो डुमराव बक्सर। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, बिहार की पेंटिंग विद्या कौन सी है? तो मधुबनी। नेक्स्ट है, मंजूषा चित्र शैली किस क्षेत्र में लोकप्रिय थी? तो अंग। नेक्स्ट है, विदेशिया किस राज्य की लोकप्रिय नाटक नृत्य है? तो बिहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के मिथिला में गाए जाने वाले गीत लगनी राग किस अवसर पर गाया जाता है? तो विवाह के अवसर पर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना फणीश्वर नाथ रेणु की नहीं है? तो विदेशिया है। नेक्स्ट है, बिहार के किस विद्वान को मैथिल कोकिल कहा जाता है? तो विद्यापति को कहा जाता है। जट जटिन लोक नृत्य का नृत्य कहाँ प्रसिद्ध है? तो यह बिहार में। नेक्स्ट है, नव नवादा महाविहार प्रसिद्ध किसके लिए है? तो नली स्नातकोत्तर शोध संस्थान के लिए प्रसिद्ध है। अब हम लोग देखते हैं पर्यटन एवं खेल जगत के क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नाम पटना का कभी नहीं रहा है? तो कनिष्कपुर। नेक्स्ट है, पटना में स्थित प्रसिद्ध विश्व खुदा बख्श ओरिएंटल पब्लिक लाइब्रेरी की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ इक्यानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना में स्थित पर्यटन स्थल है तो ये अगम कुआँ है, सैफ खां मस्जिद या मदरसा, तख्त श्री हरि मंदिर सभी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न पर्यटनों पर्यटन स्थलों में कौन सा स्थल पटना शहर में स्थित नहीं है? तो अक्षय वट वृक्ष। नेक्स्ट है, पटना संग्रहालय में पर्यटकों को देखने लायक है तो सभी यानी कि दीदारगंज यक्षी की प्रतिमा, मुगल चित्रकला एवं पटना चित्रकला के नमूने, 20 लाख वर्ष पुराना जीवाश्म वृक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना में स्थित नहीं है तो रोपवे नहीं स्थित है। नेक्स्ट है, अशोक के सिंह अशोक के सिंह स्तंभ स्थित है तो वैशाली में। नेक्स्ट है, वैशाली में स्थित निम्न पर्यटन स्थल में से कौन नहीं है? तो नाथनगर नहीं है। नेक्स्ट है, हिंदुओं का पवित्र तीर्थ स्थल विष्णुपद मंदिर स्थित है तो ये गया में। नेक्स्ट है, गया शहर में पर्यटकों को देखने लायक है तो अक्षय वट वृक्ष, ब्रह्म योनि पहाड़ी, सूर्य मंदिर सभी। नेक्स्ट है, गया शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो फल्गु नदी। नेक्स्ट है, महाबोधि मंदिर स्थित है तो बोध गया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मखदूम सरफुद्दीन याहिया मनेरी साहब की दरगाह स्थित है तो बिहार शरीफ में। नेक्स्ट है, राजगीर में पर्यटकों के लिए दर्शनीय है तो जरासंध का अखाड़ा, गृधिकूट पर्वत, मखदूम साहब का हुजरा यानी कि सभी।
नेक्स्ट है, राज, राजगीर के गृद्धकूट पर्वत पर मगध के मगध के किस शासन को भगवान बुद्ध ने बौद्ध धर्म से दीक्षित किया था? तो बिंबिसार। नेक्स्ट है, राजगीर में रोपवे का निर्माण किस देश की सरकार के सहयोग से किया गया है? तो जापान। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा स्थल राजगीर में स्थित नहीं है? तो मलिक बघा का मकबरा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावापुरी में स्थित कमल रूपी तालाब के बीच निर्मित जल मंदिर संबंध है तो ये जैन धर्म से। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध अजय अजय गैवीनाथ का मंदिर स्थित है तो ये भागलपुर में। नेक्स्ट है, नालंदा विश्वविद्यालय की सर्वप्रथम पहचान की गई थी तो अलेक्जेंडर कनिंघम में। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध नालंदा विश्वविद्यालय से संबंधित कौन सी बातें सत्य है? तो पहला, यह नाम नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा ली जाती थी। यह शिक्षा का अंतर्राष्ट्रीय केंद्र था। नालंदा विश्वविद्यालय के इब्ने बख्तियार खिलजी ने काफी क्षति पहुंचाया था, तो सभी सही है। नेक्स्ट है, बोध गया के स्मारकों में नहीं है तो हरिश्चंद्र मंदिर। नेक्स्ट है, विश्व शांति स्तूप स्थित है तो राजगीर में। नेक्स्ट है, रोहतासगढ़ में स्थित दर्शनीय स्थल है तो महादेव मंदिर, हरिश्चंद्र मंदिर, रोहतासन मंदिर सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंगेर के दक्षिण पश्चिम में स्थित सूरजगढ़ इतिहास के लिए किस लिए प्रसिद्ध था? तो शेरशाह और नुहानी पठान के लिए युद्ध के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस शहर में सबसे अधिक तीर्थयात्री आते हैं? तो बोध गया। नेक्स्ट है, जैन धर्मावली का मुख्य तीर्थ स्थल है तो पावापुरी और वैशाली। नेक्स्ट है, संत सकदुद्दीन याहिया मनेरी का मकबरा किस जिला में है? तो पटना। नेक्स्ट है, थावे का तीर्थ स्थल कहाँ स्थित है? तो गोपालगंज में। नेक्स्ट है, पूर्वी चंपारण जिला में अरेराज में कौन सा विश्वविद्यालय मंदिर स्थित है? तो शिव मंदिर। नेक्स्ट है, वर्ष 2013 में भारत में आए कुल अंतर्राष्ट्रीय पर्यटकों में से कितना प्रतिशत बिहार का भ्रमण किया? तो पाँच प्रतिशत। नेक्स्ट है, वर्ष 2001 में बिहार में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटकों की कुल संख्या पचासी हजार छः सौ तिहत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2011-12 में बिहार राज्य पर्यटन विकास का निगम की आय थी दस दशमलव अड़तीस करोड़। नेक्स्ट है, वर्ष 2013 में विदेशी पर्यटकों के आगमन एवं सर्वाधिक संख्या को आकर्षित करने वाला देश का दस राज्यों में बिहार का स्थान था तो छठा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में पर्यटक के विकास के लिए कौन सा कार्य किए जाने की आवश्यकता है? तो पहला, बिहार की अच्छी छवि का निर्माण एवं प्रचार प्रसार। दूसरा, भौतिक अधिसंरचना में सुधार। तीसरा, बेहतर नागरिक सुविधाओं की विकास उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2013 में बिहार की यात्रा करने वाले पर्यटकों की संख्या थी बाईस हजार तीन सौ चौवन हजार तीन सौ चौवन। नेक्स्ट है, बिहार राज्य स्पोर्ट्स काउंसिल का गठन कब किया गया? उन्नीस सौ इकसठ में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, बिहार राज्य खेल प्राधिकरण का गठन हुआ था तो उन्नीस सौ छियासी में। नेक्स्ट है, बिहार राज्य के खेल कूद को प्रोत्साहित करने का श्रेय दिया जाता है मोइनुल हक को। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो पहला, बिहार राज्य क्रिकेट संघ एवं बिहार राज्य शतरंज संघ की स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में हुई। दूसरा, बिहार फुटबॉल संघ एवं बिहार हॉकी संघ की स्थापना उन्नीस सौ छियासी में। तीसरा, उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर में स्पोर्ट्स अथॉरिटी का गठन हुआ, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट है, मोइनुल हक क्रिकेट स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो ये पटना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उनतीस के एम्स्टर्डम ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने वाली भारतीय हॉकी टीम के कप्तान जयपाल सिंह किस राज्य के थे? तो बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना के मोइनुल हक स्टेडियम में पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच किन दो टीमों के बीच खेला गया था? श्रीलंका और जिम्बाब्वे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना के मोइनुल हक स्टेडियम में उन्नीस सौ छियानवे के क्रिकेट विश्व कप का मैच किन दो टीमों के बीच खेला गया था? तो जिम्बाब्वे और केन्या। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन से क्रिकेट खिलाड़ी बिहार से संबंधित नहीं है? तो विजय यादव। नेक्स्ट है, पहला महिला विश्व कप कबड्डी चैंपियनशिप 2012 में कहाँ आयोजित हुआ था? तो पटना। नेक्स्ट है, बिहार में आयोजित होने वाला सुखदेव नारायण टूर्नामेंट संबंधित है तो क्रिकेट से। नेक्स्ट है, पटना स्थित मोइनुल हक स्टेडियम में अब तक कुल कितने एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच का आयोजन हो चुका है? तो दो। नेक्स्ट है, बिहार में खेलों से संबंधित कौन सा कथन गलत है? तो बिहार में विश्व कप क्रिकेट का कोई मैच नहीं खेला गया, ये कथन गलत है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.